नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। यदि दोस्तों आप भी एक किसान हैं और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत आपने भी आवेदन किया हुआ है, लेकिन आपको बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये नहीं मिले, तो दोस्तों आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हम इस वीडियो के माध्यम से आज आपको बताने वाले हैं कि आपका Land seeding का जो कार्य है क्या वह यस है या फिर नो है, कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से चेक कर सकते हैं और यदि आपका नो है तो आप कैसे यस कर सकते हैं, अपना Land seeding का कार्य कैसे पूरा कर सकते हैं। यदि दोस्तों आप यह कार्य पूरा नहीं करेंगे तो आपको भविष्य में जो आपको इस योजना के अंतर्गत किस्तें मिलने वाली है दो दो हज़ार रुपये की, वह आपके बैंक खाते में एक भी किस्त प्राप्त नहीं हो पाएगी। और दोस्तों यही कारण है जिनकी वजह से आपको बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये नहीं मिले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको लेकर चलते हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र पर। दोस्तों यदि आपके पास बड़ा फ़ोन है यानी कि एंड्रॉयड मोबाइल है तो आपको अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है या फिर आप नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर भी यह कार्य अपना पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आने के बाद आपको लिखना है pm kisan. जैसे दोस्तों हम लिखते हैं pm kisan, ये हमने लिखा और यहाँ पर जो है ये हमने सर्च कर दिया। सर्च होने के पश्चात हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं pm kisan सम्मान निधि का जो पोर्टल है, हम उस पर क्लिक कर देते हैं, विजिट हो जाते हैं। आप देख सकते हैं हम इस पोर्टल पर आ चुके हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर बहुत से ऐसे किसान हैं जिन्होंने अपना E-KYC का कार्य पूरा करा लिया है, लेकिन फिर भी बारहवीं किस्त उनके बैंक खाते में नहीं पहुंची। तो दोस्तों सभी कारण आप यहाँ पर आपको बताए जाएंगे किन कारणों की वजह से आपकी किस्त रुकी है। तो दोस्तों जैसे आप भी विजिट हो जाते हैं, यहाँ पर इस पोर्टल पर आ जाते हैं, तो आपको यहाँ पर दोस्तों लिखा मिलेगा बेनिफिशरी स्टेटस, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक कर देते हैं, हमने क्लिक किया, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। अब दोस्तों या तो आप अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, यदि आपके यानी कि मोबाइल नंबर याद नहीं है तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर डाल दीजिए। कोई सा भी यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर या मोबाइल नंबर डालना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है उसका पहले चुनाव करते हैं। चुनाव हमने कर लिया है। चुनाव होने के पश्चात अब यहाँ पर हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालते हैं और एक कैप्चा कोड यहाँ पर डालते हैं, गेट डेटा पर, गेट डेटा पर उसके बाद हम क्लिक करते हैं। इतना कार्य पहले हम पूरा कर लेते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है। आप यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर है हमने यहाँ पर डाल दिया है और ये कैप्चा कोड भी हमने यहाँ पर डाल दिया है। अब दोस्तों हम गेट डेटा पर क्लिक करते हैं। आप यहाँ पर देखते रहिएगा, हमने क्लिक किया है, हमारे सामने आप देख सकते हैं जो पोर्टल है उस पर हमारा जो व्यक्तित्व विवरण है आप यहाँ पर देख सकते हैं ओपन हो चुका है बेनिफिशियरी स्टेटस। तो आपके सामने भी इसी प्रकार से ओपन हो जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पर आप अपना नाम देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका जो आपने मोबाइल नंबर दिया था आवेदन करते समय, आप किस राज्य में रहते हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, ये भी आपको जानकारी यहाँ पर मिलेगी। उसके बाद आपका गांव कौन सा है यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, आपका टाउन है, वार्ड, ये सभी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। फिर से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखिए जो आपका रजिस्ट्रेशन स्टेटस है या नंबर है या आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपने रजिस्ट्रेशन डेट कब कब आपने रजिस्ट्रेशन कराया था, यहाँ पर आप अपना देख सकते हैं Aadhaar demo authorisation status success, यानी कि जो इनका आधार था वह यहाँ पर तो स्टेटस वह सक्सेस दिखा रहा है, लेकिन जो इनका E-KYC था इन्होंने अपना E-KYC भी नहीं कराया है। तो दोस्तों एक तो बड़ा कारण ये है जिनकी वजह से इनको बारहवीं किस्त और ग्यारहवीं किस्त नहीं मिल पाई। अब दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर आप ये देखिए जो ये एलिजिबल है तो दोस्तों आपका भी एलिजिबल होना चाहिए, यानी कि एलिजिबल तो है, योग्य तो है इस योजना का लाभ लेने के लिए, लेकिन उन्होंने अपना E-KYC नहीं कराया। जो इनका पेमेंट मोड है वह इनका आधार है, अकाउंट भी इनका यहाँ पर सही है। उसके बाद जैसे नीचे आ जाते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पर आप ये देखिए पी जो इनका P F M S bank status है, farm record has been accepted. तो दोस्तों इनका ये सभी जानकारी सही है। गलती क्या हो रही है, इन्होंने अपना E-KYC नहीं कराया है। और दोस्तों यहाँ पर P M S response date ये भी इनकी सही है, और लेकिन इन्होंने Land seeding भी नहीं कराया है, यानी कि इन दो कारणों की वजह से इनके बैंक खाते में बारहवीं किस्त नहीं पहुँच पाई है। तो दोस्तों आपको भी इसी प्रकार से यहाँ पर सबसे पहले तो आपको चेक कर लेना है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इन गलतियों की वजह से इन किसानों को एक भी किस्त नहीं मिल पाई। यहाँ पर आप पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी और यहाँ पर पेमेंट स्टेटस आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा है थर्ड पेमेंट, पेमेंट मेमड, यानी कि जो पेमेंट मोड है वह सरकार की तरफ से तो डन हो चुका है। और यहाँ पर बैंक का नाम भी इनका दिया हुआ है, क्रेडिट अकाउंट, यहाँ पर अकाउंट नंबर आप देख सकते हैं, क्रेडिट यानी कौन सी तारीख में क्रेडिट किया गए थे, यूटीआर नंबर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन जो ट्रांजैक्शन स्थिति है वह दोस्तों यहाँ पर जो रीजन है वह फेल्ड हो चुकी है, ट्रांजैक्शन फेल्ड रीजन। तो दोस्तों यहाँ पर ये आप देख सकते हैं। और इनका एफटीओ है ये इनका यहाँ पर पेंडिंग है, तो इन्हें एफटीओ यहाँ पर यहाँ देख लेना है। उसके बाद जैसे आप नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद दोबारा से आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इनकी छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं इंस्टॉलमेंट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांजैक्शन फेल्ड रीजन। तो दोस्तों यहाँ पर उसके बाद इसी प्रकार से जो इनका यानी कि एफटीओ इनका जो है पेंडिंग है। इसी प्रकार से जब इनकी बारहवीं किस्त है तो यहाँ पर बारहवीं किस्त में आप ये देखिए पेमेंट जो स्टेटस है वह यहाँ पर ग्यारहवीं किस्त, लेकिन बारहवीं किस्त यहाँ पर इनकी अटकी हुई है। उसके बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शन फेल्ड है और एफटीओ जो इनका दोस्तों यहाँ पर ये पेंडिंग है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको भी देख लेना। जैसे दोस्तों हमने आपको इनके बारे में जानकारी दी, आपको इसी प्रकार से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या मोबाइल नंबर डालकर सबसे पहले तो आपको चेक कर लेना है क्या आपका E-KYC सही है। यदि आपका E-KYC अभी तक नहीं हुआ है तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना E-KYC कराना होगा। जैसे आपका E-KYC का कार्य पूरा हो जाता है उसके बाद दोस्तों आपको अपना Land seeding कराना होगा। अब आप Land seeding कैसे कराएंगे तो दोस्तों या तो यहाँ पर आप अपने ब्लॉक में चले जाइए, वहाँ पर आपको ब्लॉक में कृषि केंद्र, वहाँ पर आपका सेंटर होगा, नज़दीकी कृषि के जो कृषि केंद्र है वहाँ पर आप अपना जाकर Land seeding का कार्य पूरा कर सकते हैं, या फिर जो आपके लेखपाल है, जिन्हें आप पटवारी भी बोलते हैं, लेखपाल को गांव में बोला जाता है ब्लॉक में, तो दोस्तों वहाँ पर आप अपने पटवारी के पास जाइए, वहाँ पर जाकर आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, वहाँ से आप अपना आधार कार्ड और मोबाइल नंबर डालकर अपना कुछ डॉक्यूमेंट लगाकर, जो जैसे कि आपका आधार कार्ड है, तो इसी प्रकार से अपने दस्तावेज लगाकर अपना आप जल्द से जल्द यह कार्य Land seeding का पूरा कर सकते हैं। दोस्तों अभी कोई भी इसका ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है, केवल और केवल सबसे आसान तरीका इसका ऑफलाइन का ही है। तो दोस्तों आपको अपने नज़दीकी कृषि केंद्र पर चले जाना है, या आप अपने ब्लॉक में जो भी आपका ब्लॉक है वहां पर आपके पटवारी है, आप उनसे मिल सकते हैं और आप जल्द से जल्द आप अपना Land seeding का कार्य पूरा करा लीजिए। तो दोस्तों इन दो कारणों की वजह से आपको भविष्य में कोई भी किस्त दो दो हज़ार रुपये की नहीं दी जाएगी। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।